साथियों नमस्कार, हमारे चैनल रमन विधार्थी में आपका भधवत सागत है आज की वीडियो हिंदी को अंगरेजी में लिखना सीखें हिंदी को अंगरेजी में लिखना सीखें कि आज की इस वीडियो में हम कुछ वाक्य लेकर आए हैं इन वाक्यों को हम अंग्रेजी में लिखना सिखेंगे ये हिंदी का अंग्रेजी में अनुवाद नहीं है यहाँ पर हम आप हिंदी को अंग्रेजी के अक्षरों में लिखना बताते हैं यानि कि रोमन लिपी में लिखना बताते हैं तो आप भी अपना copy और pen लेकर हमारे साथ साथ लिखेंगे आज का पहला वाक्य है जल्दी उठो आठ बज गए हैं जल्दी उठो लिखेंगे आठ के लिए डवल ए टी एच आठ बज बी ए जे बज गए जी एई गए हैं एच ए आई हैं जल्दी उठो आठ बज गए हैं के वाद में अगला वाक्य है आज छुट्टी है मुझे सोने दो आज डवल ए जे आज छुट्टी सी डवल एच यू डवल टी और आई छुट्टी है एच ए आई है मुझे के लिए लिखेंगे मुझे के लिए लिखेंगे मुझे सोने आज छुट्टी है मुझे सोने दो के वाद में अगला वाक्य है क्या तुम्हें याद है आज हम कहीं जाने वाले हैं क्या के वाई ए क्या तुम्हें याद याद है एच ए आई है क्या तुम्हें याद है आज डवल ए जे आज हम एच ए एम हम ठीक है कहीं और कहीं कहीं एच यू एम भी लिखा होता है हमके लिए एच यू एम तो आप चाहें तो एच यू एम भी लिख सकते हैं ठीक है हम कहीं के एच आई कहीं जाने जे डवल ए एन ए जाने वाले वी ए एल ए वाले हैं है एच ए आई हैं क्या तुम्हें याद है आज हम कहीं जाने वाले हैं के बाद में अगला वाके लिखेंगे ठीक है लेकिन मुझे थोड़ा सोने दो ठीक है टी एच आई के चाहे तो आप टी एच डवल ए के लिख सकते हैं है एच ए आई है ठीक है लेकिन एल ए के आई एन लेकिन मुझे ठीक है लेकिन मुझे थोड़ा सोने दो के वाद में अगला वाक है आपको अपना वायदा पूरा करना चाहिए आपको डवल ए और पी आप के ओ को अपना अपना वायदा वी ए वाई डी ए वायदा पूरा पी डवल ओ और आर ए आप चाहें तो पी यू आर ए लिख सकते हैं पूरा करना के ए आर एन ए करना सी एच और एच सी एच ए एच आई ए चाहिए आपको अपना वायदा पूरा करना चाहिए अगला वाके लिखेंगे तुम जल्दी से तयार हो जाओ मुझे देर नहीं लगेगी तुम टी यू एम तुम जल्दी जे ए ल डी आई जल्दी से एस इसे तयार टी ए आई तय वाई ए आर तयार हो एच ओ हो जाओ जे ए ओ जाओ मुझे देर नहीं लगेगी एम यू जे एच ए मुझे डी ए आर देर एन ए एच आई नहीं एल ए जी ए लगे फिजी आई गी लगेगी तुम जल्दी से तयार हो जाओ मुझे देर नहीं लगेगी और अगला वाक के लिखेंगे ठीक है हम तयार होते हैं ठीक है टी एच जैसे कि हमने पिछे लिखा था टी एच आई यहाँ पर हम टी डॉली लिखेंगे दोनों तरह से ठीक ही पढ़ा जाएगा आप जैसा ठीक समझे वैसा लिखेंगे ठीक है ठीक है एच ए आई ठीक है हम एच यू एम हम तयार टी ए आई वाई ए आर तयार होते हैं हो टी होते हैं ठीक है हम तयार होते हैं के बाद में अगला वाक है लो मैं भी उठ गया मुझे ज्यादा देर नहीं लगेगी लो एल ओ लो मैं एम ए आई मैं भी बी एच आई भी उठ यू टी एच उठ गया ज्यादा ज्यादा आप चाहें तो यहाँ पर ए ना भी लिखें तभी ज्यादा ही पढ़ा ज्यादा देर नहीं आईन ए एच आई माप परना एच है यहाँ पर इसने नहीं लिखा जागा नहीं देर नहीं लगेगी लगेगी लो मैं भी उठ गया मुझे ज्यादा देर नहीं लगेगी के बाद में अगला वाक है ठीक है हम जल्दी से घर की सफाई कर लेते हैं ठीक है टी एच आई के ठीक है हम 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 जल्दी जे एल डी आई जल्दी से एस ए से घर जी एच ए आर घर की के आई की सफाई के ए आर कर लेते हैं अल ए टी ए लेते हैं ठीक है हम जल्दी से घर की सफाई कर लेते हैं अगला वाक के लिखेंगे मुझे तो बस मेरा कमरा ही साफ करना है आप भी हमारे सासा लिखते रही है लिखेंगे मुझे एम यू जे एच ए मुझे तो टी ओ तो बस बी ए एस बस मेरा M E R A मेरा कमरा के ए M A R A कमरा ही ही साफ करना है S A F साफ करना है के ए आर एन ए करना है है करना है मुझे तो बस मेरा कमरा ही साफ करना है अगला वाकि लिखेंगे तुम उतना ही कर लो बाकी मैं खुद कर लूँगी तुम तुम उतना यू टी एन ए उतना ही ही कर के ए आर कर लो लो बाकी बी ए के आई बाकी मैं मैं खुद के एच यू खुद के ए आर कर ल डवल ओ एन लूँ जी आई गी लूँगी तुम उतना ही कर लो बाकी मैं खुद कर लूँगी के बाद में अगला वाक है मैं तयार हूँ तुम भी जल्दी से तयार हो जाओ मैं M A I मैं तयार T A I T I Y A R तयार हूँ H U N हूँ तुम T U N तुम भी B H I V जल्दी J A L D I जल्दी से O J A O जाओ मैं तयार हूँ तुम भी जल्दी से तयार हो जाओ के बाद में अगला वाक है आओ सबसे पहले हम मंदिर चलें A O A O सबसे S A B S की सबसे P A H L E पहले हम H A A M हम मंदिर M A N D I R मंदिर चलें C H U A L E N चलें आओ सबसे पहले हम मंदिर चलें के बाद में अगला वाक है वापस आते समय हम बाजार होकर आएंगे वापस आते समय हम बाजार होकर आएंगे लिखेंगे वी ए पी एस या पी एस भी लिख सकते हैं आप वापस आते डवल ए टी ए आते समय S A M A Y समय हम H U M हम बाजार B A Z A R बाजार होकर H O हो K A R कर बाजार होकर आएंगे डवल ए E N G E आएंगे वापस दुबारा लिखकर आपको बताते हैं वापस इस तरह लिखेंगे V A P A S वापस इस तरहें भी लिख सकते हैं अला वाक है आज तो पूरा मजा आ गया लेकिन घूम घूम कर ठक गए आज डवल ए जे आज टी ओ तो पी यू आर ए पूरा M A Z A मजा आ डवल ए आ जी वाई ए गया आज तो पूरा मजा आ गया लेकिन L E K I N लेकिन घूम घूम कर G H U M घूम G H U M घूम K A R कर ठक टी एच ए के ठक गए G A E गए ठक गए आज तो पूरा मजा आ गया लेकिन घूम घूम कर ठक गए के बाद में अगला वाक लिखेंगे आज का खाना हम बाजार से मंगा लेंगे आज डवल ए जे आज के का आज का खाना K H A N E खाना हम H U M हम बाजार B डवल ए और जेड ए आर बाजार से S E से मंगा लेंगे M A G A मंगा L E G E लेंगे आज का खाना हम बाजार से मंगा लेंगे और अगला वाक है मुझे भूख नहीं है मैं आपके लिए खाना लेकर आता हूं मुझे M U J H E मुझे भूख B H डवल O K H भूख नहीं N A H I नहीं H A I है मैं M A I मैं आपके लिए डवल O A P आपके लिए लिए खाना K H A N A खाना L E K A R लेकर डवल O A T A आता H U N हूं मुझे भूख नहीं है मैं आपके लिए खाना लेकर आता हूं के बाद में अगला वाक है तुम्हे खाने में क्या चाहिए तुम्हे T U M H E N तुम्हे K H A N E खाने और M E में क्या K Y A क्या चाहिए C H A H I E चाहिए तुम्हें खाने में क्या चाहिए तो दोस्तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हम लोगों ने हिंदी को अंग्रेजी में लिखना सिखा उमेद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी तो लाइक कर देना हमारी इस वीडियो को और हमारे चैनल रमन विध्यारती को सब्सक्राइब भी कर लीजिए हमने अपने चैनल पर आप लोगों को बहुत सरल और बहुत ही व्योभारिक तरीके से हिंदी लिखना प्रणा सिखाया है और पिछली कुछ वीडियो के माध्यम से हम आपको हिंदी को अंग्रेजी में लिखना सिखा रहे हैं जिसकी हमने एक पूरी प्लेलिस्ट बनाई है आप उस प्लेलिस्ट पर जाएं और हमारी अन्य वीडियो भी देखें